StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों Karnataka और Maharashtra के बीच का जो बॉर्डर है उसमें इतना ज्यादा आपको विवाद देखने को मिलेगा। आप सोच के देखिए, Karnataka में भी बीजेपी की सरकार है, Maharashtra में भी बीजेपी की सरकार है, लेकिन उसके बावजूद भी ये दोनों स्टेट एक दूसरे के खिलाफ कई सारे रेजोल्यूशन ला चुके हैं। और यहां पर अभी भी वापस से जो रेजोल्यूशन है Maharashtra के द्वारा और जो Karnataka है उनके द्वारा लाया गया है। यहां पर देख सकते हो, Karnataka passes resolution against Maharashtra over border row. तो ये मामला है क्या, यहां पर रेजोल्यूशन में क्या बोला गया है, चल क्या रहा है इस समय, वो दोनों चीजें मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, हमारा सेकेंड ऑफ जनवरी से बैच स्टार्ट हो रहा है, लेकिन जो न्यू ईयर का सेल है वो कल तक एंड हो जाएगा, थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर तक। इसको अगर आप सबसे कम दाम पर लेना चाहते हैं, मैक्सिमम डिस्काउंट लेना चाहते हैं, आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां पर कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव, ताकि आप इसको सबसे कम दाम पर ले सकें। इसके अंदर आपको थाउजेंड प्लस आवर्स से ज्यादा की लाइव क्लासेस दी जाती हैं, मेंटरशिप मिलता है, हैंड रिटन नोट्स हो गया, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए। इसके अलावा अगर आपको प्रीलिम्स की तैयारी करनी है 2023 का, अगेन यहां पर भी आप कोर्स ले सकते हो, एनसीईआरटी का ले सकते हो, सिर्फ आपको जाना है और कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव। इसके अलावा और अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले मैं आपको मैप दिखाना चाहता हूं। यहां पर अगर आप देखोगे ये Karnataka का मैप है और Karnataka के नॉर्दर्न साइड में एकदम अगर आप देखेंगे ये वाला जो पूरा बॉर्डर है Maharashtra के साथ जुड़ता है और यहां पर एक काफी बड़ा डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है बेलगांव या फिर बेलगावी कहा जाता है इसको। तो ये जो बेलगांव डिस्ट्रिक्ट है इसको पूरी तरह से Maharashtra भी क्लेम करता है और Karnataka के अंदर तो है ही है इस समय। Karnataka कहना है कि नहीं, ये पूरा जो बेलगावी है, बेलगाम है, जो डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा है, ठीक है। इसी को लेकर एक विवाद है, ठीक है। वैसे तो विवाद आपको यहां पर कई सारे डिस्ट्रिक्ट के साथ देखने को मिलेगा, जैसे उत्तर कन्नड़ा में भी कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं, यहां पर धारवाड़ हो गया या फिर बीजापुर हो गया, ये कई ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहां पर जिसको लेकर Maharashtra और Karnataka के बीच में लगातार विवाद देखने को मिलता है और इसकी वजह से एक प्रकार से जो लॉन्ग स्टैंडिंग टेरिटोरियल डिस्प्यूट है वो अभी भी चलता आ रहा है। लेकिन रिसेंट टाइम्स में फिर से यहां पर देखने को मिला है कि जो लिंग्विस्टिक प्राइड है, सब नेशनलिज्म है, उसको लेकर दोनों राज्य के जो लीडर्स हैं अलग-अलग बयान देते रहते हैं। पिछले हफ्ते जैसा कि मैं आपको बता रहा था, Karnataka की तरफ से भी और Maharashtra स्टेट असेंबलीज की तरफ से भी जो रेजोल्यूशन है वो एक दूसरे के खिलाफ लाया गया। वैसे मैं आपको बता दूं कि Karnataka ने तो लगभग ये सिक्स्थ रेजोल्यूशन है, मतलब कि 1967 से लेकर अभी तक अगर आप देखोगे तो छह ऐसे रेजोल्यूशन अकेले Karnataka के द्वारा लाए गए हैं। तो ये रेजोल्यूशन है क्या? देखो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर को अभी जो लेटेस्ट रेजोल्यूशन है वो Karnataka के चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई उन्होंने यूनानिमस तरीके से अपने हाउस दोनों, क्योंकि Karnataka में आपको पता होगा बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, तो यहां पर आपको यूनानिमस तरीके से दोनों हाउसेस से जो जो रेजोल्यूशन है उसको पास कराया गया है। यहां पर Karnataka के द्वारा बोला गया है कि ये जो पूरा बेलगाम डिस्ट्रिक्ट है, ये बेलगावी आप देख रहे हो, ये पूरी तरह से ये आपका Karnataka के ही अंदर आता है, ऐसा यहां पर रेजोल्यूशन के अंदर बोला गया और पूरा कंप्लीट क्लेम जो है वो यहां पर का है। साथ ही साथ रेजोल्यूशन में यहां पर यह भी बोला गया है कि Maharashtra के जो लीडर्स हैं उनके द्वारा जो बिहेवियर है वो बिल्कुल भी गलत है, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ यहां पर अगर आप देखोगे तो जो Maharashtra है उन्होंने भी इस तरह का रेजोल्यूशन आया और ये कहा कि नहीं, जो बेलगाम डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा है। वैसे मैं आपको बता दूं, इन पूरे मामले को रिजॉल्व करने के लिए पिछले हफ्ते की बात है, यहां पर जो यूनियन होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उन्होंने दोनों चीफ मिनिस्टर के साथ बैठकर बातचीत की ताकि ये जो मामला वापस से उठ रहा है इसको कूल डाउन किया जा सके। लेकिन जैसा कि आप देख रहे होगे कि ये थमता हुआ नहीं दिख रहा और यहां पर वापस से जो विवाद है वो काफी तेजी से बढ़ता जा रहा है। तो आपके लिए यहां पर जानना जरूरी हो गया है कि एग्जैक्टली ये विवाद है क्या, ये जो डिस्प्यूट है वो कैसे स्टार्ट हुआ, ये मैं थोड़ा सा आपको क्लियर कट बता देता हूं। देखो, स्टार्टिंग में आपको पता होगा जब देश आजाद हुआ था तो कई सारे प्रेसिडेंसीज देखने को मिलते थे, तो उनमें से एक प्रेसिडेंसी था जिसका नाम था बॉम्बे प्रेसिडेंसी। ये अगर आप देखोगे ना, ये ग्रीन कलर में आप देख रहे हो लेफ्ट साइड वाले डायग्राम में, ये बॉम्बे प्रेसिडेंसी हुआ करता था, ठीक है। लेकिन इसी में ही आप देखिए, ये जो Karnataka है आज के डेट में, वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी के कई सारे एरियाज यहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली यहां पर क्या हुआ कि 1948 में जो बेलगाम की म्युनिसिपैलिटी है, ये जो बेलगाम की म्युनिसिपैलिटी है, उन्होंने ये कहा कि जब राज्य बन रहे थे, अलग-अलग राज्य बन रहे थे, तो बेलगाम की म्युनिसिपैलिटी ने ये कहा कि क्योंकि यहां पर ज्यादातर मराठी स्पीकिंग पीपल हैं, तो इसकी वजह से आगे चलकर ये जो Maharashtra स्टेट बनने वाला है हमें उसमें शामिल कर दिया जाए। बेलगाम के जो म्युनिसिपैलिटी है उन्होंने कहा कि हमें Maharashtra के अंदर शामिल कर लिया जाए जो आगे चलकर बनने वाला है। लेकिन फाइनली जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया 1956 का, और जब गुजरात आगे चलकर गुजरात बना, Maharashtra बना, तो उसके अंदर बेसिकली ये किया गया कि बेलगाम और बॉम्बे स्टेट के 10 तालुका उसको मैसूर स्टेट के अंदर इंक्लूड कर दिया गया था। मतलब कि यहां पर जो मराठी स्पीकिंग पीपल थे उनकी जो मांग थी उसको हटाकर यहां पर Karnataka के अंदर इसको इंक्लूड कर दिया गया था। यह सबसे बड़ी चीज है। देखो उस समय तो क्या था, ये मैसूर स्टेट था, ठीक है, मैसूर स्टेट बोलते थे। आगे चलकर 1973 में इसका नाम Karnataka रखा गया था। तो इसी की वजह से ये जो बेलगाम डिस्ट्रिक्ट है ना, एक प्रकार से वो Karnataka में जो इंक्लूड किया गया, इसीलिए ये पूरा विवाद आपको देखने को मिलेगा। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ बेलगाम को लेकर, यहां पर जो मैंने आपको बताया उत्तर कन्नड़ा के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहां पर, इसके अलावा धारवाड़ हो गया, यहां पर बीजापुर आप देख रहे हो, तो ये कई सारे ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं बाकी जो जगहों पर, उसको भी इसके अंदर इंक्लूड करने की मांग करी थी। मतलब कई सारे गांव आप कह सकते हो, एग्जैक्टली कितने गांव है वो आपको और आगे बताता हूं। लेकिन जब ये 1956 में बेलगाम Karnataka के पास चला गया था, मैसूर स्टेट के पास चला गया, जो Maharashtra के लीडर्स हैं उन्होंने यहां पर कहा कि हमारे साथ अन्याय हुआ है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। आगे चलकर 1966 में मुद्दा उठता रहा उठता रहा। फिर मराठी एक लीडर हैं सेनापति बापत, उन्होंने यहां पर एक पब्लिक हंगर स्ट्राइक रखा और डिमांड किया कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारे साथ जो अन्याय किया है उसको वापस से सुधारा जाए। अब सेंट्रल गवर्नमेंट प्रेशर में आकर उन्होंने यहां पर एक कमीशन गठन कर दिया जिसका नाम था महाजन कमीशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पूरे मुद्दे के बीच महाजन कमीशन की बहुत चर्चा होती है। और वैसे मैं आपको बता दूं, Karnataka गवर्नमेंट आज के डेट में महाजन कमीशन का जो रिपोर्ट था उसको सपोर्ट करती है, लेकिन Maharashtra जो है वो अभी भी महाजन कमीशन का जो रिपोर्ट है उसका विरोध करती है। ऑल्दो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहां पर 1966 में महाजन कमीशन जो है वो बना दिया। आगे चलकर अगर आप देखोगे तो 1967 में Karnataka के जो चौथे चीफ मिनिस्टर थे एस निजलिंगप्पा, उन्होंने 1956 का जो एक्ट था उसको अपहोल्ड करने का रेजोल्यूशन, मतलब कि कहा कि ये बिल्कुल सही है, कोई भी उसमें नहीं गलत होना चाहिए। मतलब कि जो रेजोल्यूशन लाने का पूरा एक प्रकार से शुरुआत है वो यहीं से स्टार्ट हुआ था 1967 से। Karnataka बार बार हर कुछ कुछ समय पे रेजोल्यूशन लाता रहता है और कहता रहता है कि बेलगाम जो है वो उसी का ही डिस्ट्रिक्ट है। जहां तक महाजन कमीशन की बात है तो let me also tell you कि महाजन कमीशन ने यह निर्णय लिया, महाजन कमीशन का जो रिपोर्ट था उसमें यह बोला गया कि बेलगांव और कुछ यहां पर जगह जो है, जो कई सारे ऐसे तालुकाज हैं, जो गांव हैं, कुछ गांव का एक्सचेंज किया जा सकता है Maharashtra के साथ। मतलब कुछ गांव यहां पर जो Maharashtra बोल रहा है उसको दे दिया जाए, लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें जो बेलगाम डिस्ट्रिक्ट है वो Karnataka में ही होना चाहिए, ये महाजन कमीशन का कहना था। और इसी की वजह से आज के डेट में महाजन कमीशन को सपोर्ट किया जाता है Karnataka के द्वारा और इसका विरोध होता है Maharashtra के द्वारा। तो फाइनली कंक्लूजन क्या निकलता है? देखो कंक्लूजन यहां पर यही है कि आज के डेट में भी लगभग Maharashtra के द्वारा क्लेम है कि हमें 865 विलेजेस मिलने चाहिए और साथ ही साथ बेलगाम सिटी भी मिलना चाहिए, जो कि इस समय Karnataka का हिस्सा है। और Maharashtra के अंदर जितने भी सक्सेसिव गवर्नमेंट आए हैं, आपको पता है ये पॉलिटिक्स भी लगातार कई बार चलती रहती है, तो Maharashtra के अंदर जितने भी लीडर्स आए हैं वो समय समय पर इसको रिटेलिएट करते रहते हैं और Karnataka फिर रेजोल्यूशन लाता रहता है कि नहीं ये हमारा ही है। और इसलिए दोनों का जो जो विरोध है, जो प्रॉब्लम्स हैं, डिस्प्यूट है, वो समय समय पर वापस आते रहता है। और यही चीज वापस से हुआ है, वापस से रेजोल्यूशन लाया गया है और इसीलिए आपको इतना ज्यादा टेंशन देखने को मिलेगा। और जैसा मैंने बताया कि यहां पर दोनों में राज्य सरकार एक ही पार्टी की है, उसके बावजूद भी ये इतना बड़ा टेंशन है जो कि अभी तक रिजॉल्व नहीं हो पाया। देखना होगा आगे क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कदम लेती है। लेकिन जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, साउथ इंडिया में आपको पता होगा एक बायोस्फीयर रिजर्व है बहुत ही फेमस, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। उसमें बहुत सारे पार्क, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आते हैं। क्या बता सकते हो इनमें से कौन सा नहीं आता है उस बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर? क्योंकि बायोस्फीयर रिजर्व बहुत बड़ा एरिया है, ठीक है। इसका इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज।
हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हैं then use the code Ankit live, ताकि आपको यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। और कल तक ही ध्यान रखिएगा, आपके पास समय है इसका ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट लेने का। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।